Hello friend, welcome to Namita kitchen corner. मैं नमिता और आज मैंने बनाया है bhune huye chane ki chutney, बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही हेल्दी। तो चलिए इसे हम बनाते हैं। इसे बनाने के लिए हमने आधा कटोरी भुना हुआ चना लिया है। इसके हम छिलके को हटा लेंगे। इस तरीके से हाथों में रखकर इसे रब करेंगे तो इसके छिलके जो है आसानी से हट जाएंगे। ये देखिए, इसी तरीके से हम इसे आसानी से हटा लेंगे। तो यहाँ पे हमने छिलके को अलग कर लिया है इस तरीके से। ये देखिए, तो सारे चने के छिलके अलग हो गए हैं। थोड़े बहुत रह जाते हैं तो कोई बात नहीं, इससे chutney ख़राब नहीं लगती है, अच्छी ही लगती है। तो एक मिक्सर जार लेंगे, उसमें हम ये चने को डाल देंगे। उसके बाद हम इसमें ये थोड़े से हरी मिर्च, लहसुन, अदरक डालेंगे। तीन हरी मिर्च लिया है, आप स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। पाँच छः ये लहसुन की कलियां हैं और थोड़े से आधा इंच अदरक के टुकड़े हैं। इस chutney में हम इमली डाल रहे हैं, इसलिए हरी मिर्च थोड़ा सा ज़्यादा लेंगे तो अच्छा लगेगा chutney. तो मिर्ची हर और अदरक लहसुन इसमें हमने डाल दिया। और ये हमने थोड़े से dhaniya लिए हैं, इन्हें भी धोकर अच्छे से रफली काट कर इसमें डाल देंगे। और उसके बाद हम स्वाद अनुसार नमक डाल रहे हैं। और ये रही इमली, इसे हमने पहले से भिगो के पानी में रख दिया था, क्योंकि जब हम ग्राइंड करेंगे ना तो इसमें अच्छे से ग्राइंड हो जाएगी। और इसके बीज को निकाल दिया है। अब हम इसे ग्राइंड कर लेते हैं। एक बार ग्राइंड करने के बाद ये कुछ इस तरीके से हो जाता है। तो हमें इसमें थोड़ी सी पानी डालनी होती है। ये देखिए, सूखा सूखा सा हो गया है। तो हम इसमें थोड़ा पानी डालकर मिलाएंगे। ये पूरी chutney को पीसने में एक छोटी कटोरी से हमने लगभग एक कटोरी पानी यूज कर लिया था। तो अब हम इसे फिर से पीसते हैं। बीच-बीच में हम इसी तरीके से एक दो बार पानी डालकर पीसेंगे, एक ही बार पूरा पानी डालकर नहीं पीसेंगे। पहले थोड़ा सा डाल देंगे पानी, उसके बाद इसे ग्राइंड करने के बाद फिर से पानी डालेंगे और फिर से ग्राइंड करेंगे। तो ये देखिए, अब हमारी ये chutney बहुत ही अच्छी बनकर तैयार हो गई है, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। मुझे तो ये chutney चावल के साथ बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। वैसे आप इसे रोटी पराठा किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं, बहुत अच्छी लगेगी। सो फ्रेंड्स, आपको मेरे ये bhune huye chane की स्वादिष्ट सी chutney कैसी लगी? अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल को भी सब्सक्राइब करें। और मैं मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में।